इश्वर प्राप्ति अते इश्वर पगती दे लई सच्चे मानतो जतन करन वाल्यानू असीम आनंद दी अनुबूती हुन्दी है क्योंकि परमात्मा ही आत्मादा उद्गम केंद्र अते सच्चा सनेही संबंदी है संसारक प्रेमी मित्रा दे नाल उठन बैठन विच जीवनू एनना अनंद आन्दा है अते सच्चे प्यारे प्रेमी परमात्मा दी नेड़ता विच आनंद क्यों नहीं आउना चाहिदा पंडित श्री रामशर्मा अचार्य पुस्तक दा नाम आत्मा आते परमात्मा दा मिलाप संजोग पुस्तक दी जानकारी गीता विच येन सर्विदम तत्मम अर्थात जो है परमात्मा विच व्याप्त है दस है दसपर्ष्ट व्याख्यान कर दे होए योगी राज अर्विंद ने लिख्या है एह संपूरन संसार परमात्मा दी ही कीरती प्रगटावा है जीव दी पूरंता जा मुक्ती होर कुझ नहीं पगवान दे नालचेतना ज्यान इच्छा प्रेम अते अध्यात्मिक सुख विच एकता प्रापत करना अते पगवती शक्ती दे काम पूरं करन विच अज्यान पाप आद्धी तो मुक्त होके सहयोग देना है एह स्थीती उसनू ओदो तक प्रापत नहीं हुन दी जोदो तक आत्मा हंकार दे पिंजरे विच कैद है अज्यान विच टकी है अते उसनू अध्यात्मिक शक्तियां दी असच नहीं हुन दा इश्वर उपासना मनुख दा सुबाविक तरम है नदियां जोदो तक सागर विच नहीं मिल जान दियां चंचल अते बेचैन रहन दिया हन मनुख दी असीमता वी अपने आपनू मनुख मान लैन दी पावना तो टकी होई है चंगे माडे कर्मा दे नतीजे वज्जो सुख दुख पोग गंते वी आत्मा मोह वश होके दुख पोग दी है मैं शरीर हां मिन्नू सारे अधिकार मिलने ही चाही दे हन एहे मान लैन ते जीव खुद करता पोगता बन जान दा है अते इसे कारण ओजीव कहांदा है संसार विच रहन दे होई चुटकारा नहीं पासकदा इसलए कामना रहित करम योग परमातमा दी प्राप्ति अते संसारक सुख पोगदा सब तो सुन्दर तालमेल तरम है कामना रहित पावनामा विच पाप नहीं हुंदा सगो दुजियां दे पले दी कल्यान दी अते सार्यानू उच्चा उठाउं दी विशालता हुंदी है जिस्तो अंते करंदी पवित्तरता वददी है अते सुख मिलदा है तो हड़े सामने पेश है पुस्तक जो दस्दी है कि कल्यान दी कामना वाले पुरुश दे लई बदलावांग पलपल रंग बदलन वाले नाशवान जगत विच मो विच नाफास के अविनाशी अते स्थिर परम सत्ता विच चित्नू जोड़ देना अते लोक कल्यान दे लई निरिच्छित करम करण विच ही इस जीवन दी पलाई है, पुष्टत दे कुछ बिंदू, हर एक करम दा कोई मालक जुरूर हुन्दा है, परिवार दे बजूर्ग मुख्या दे हात विच सारे कार दा कंट्रोल हुन्दा है, सारी प्रकृती संपूरन सर्या है, जो थोड़ा ज नित्यू ने चपट लिया, इन्ने वड़े संसार दा मालक परमात्मा सच बुच बहुत शक्ति शाली है, पगवान पगदी पावन दा फालता धिन्देहन पर उन्ना दा विधान सारे संसार दे लई इकको जे आई है, पावनाशील व्यक्ति जोदो तक अपने पाप दियां हद्ना पार नहीं कार लेंदा, ओदो तक द्रिड विश्वाश, द्रिड निश्चे रखदे होए भी उन्ना नू प्रापत नहीं कार सकदा, अशूब कर्मा दी कार गुजारी अते शरीर दा हंकार ही मनुख नू छोटा बनाई रखदा है, चंगे माडे कर्मा दे नतीजे सुख दुख दा पोगन वाला ना होनते वी आत्मा मोवश होके दुख पोग दी है, अपनी तुछ सत्ता नू परमात्मा दी शर्नी ले जान वाला मनुख अनेका कष्ट कटनाईयों तो बच जान्दा है, जो इस संसार पगवान दे उदेश विच साथी बन्दे हन, नी परमात्मा दी प्रसंता वदा उन्दे हन, अते उदे इस संसार दा मान वदा उन्दे हन, अजेहियां रूहा दा मिलाप परमात्मा नू प्यारा अते संतोक जनक ही लगदा है, समर्पन दे अदा आर्ते ही परमात्मा नू अद्वैत रूप विच बदल दित्ता जान्दा है इश्वर दी इच्छा नू अपनी इच्छा मान के अते उस दे संकेता अते निर्देशा नू अपनी इच्छा ते किरिया विच जोड देना ही समर्पन है मिलाप दी साधना इसे तो पूरी हुन दी है पुस्तक दे मुखबिंदू सरव शक्तिमान परमेश्वर अते उस दी नेड़ता मनुख महान है अते उस्तो वी महान उस दा पगवान इश्वर अते जीव दा मेल एक संजोग परमेश्वर दे अंगिनत अनुदान नू देखिये अते समझिये इश्वर दी सरव शेश रचना दा सनमान ना करना आत्मा दे कल्यान दे लई उपासना दी एहम जुरूदान